नमस्कार दोस्तों, मैं अचारे वसुदा हर्दे का मिनन्दन करती हूं आप सभी का दोस्तों आज के वीडियो में हम बाख करेंगे आने साल के बारे में जी हां ये इंग्लिश कलेंडर के अनुसा श्यूरू होने वाला है साल दो हसार चॉबिस जी हाँ, साल के बारा महीने, बारा की बारा राशियों के लिए कैसे रहेंगे, जानेंगे आज के इस वीडियो में, साथ ही साथ बताऊंगी कुछ ऐसे सटी कुपाई जिने करके आप अपने जीवन को और जादा खुशाल बना सकते हैं, दोस्तों कहते हैं, जोतिश शास्त्र वो नेत्र है, जो आपका भागय तो नहीं बदल सकता, लेकिन आपके भागय को बदलने के लिए, आप एक करमास को प्रेडिक करता है, अगर आप अच्छे करम करेंगे, तो रिजल्ट भी अच्छे ही मिलते हुए दिखाई देंगे, साथ ही साथ जोतिश का काम, आपको पह पहले धनका संचे करके रखिए, लडाई जगडों से बच कर रहिए, अपनी वानी पर कंट्रोल कीजिए, ओफिस का काम सतर्कता से कीजिए, पेपर वर्क ध्यान में रखिए, यही सब बताता है आपको जोतिश, और जोतिश के द्वारा अगर आप सतर्कता बढ़कर अपन जी हाँ, साल दो हजार चॉबिस में मेश लगन वाले जातकों के जीवन में कौन-कौन से वदलाव आएंगे और क्या क्या रहेंगी आपके उपलब धियां, कौन सा करना चाहिए, उपाए और क्या बरत्मी चाहिए, साबधानी, इन सभी की चर्चा करेंगे, लेकिन उससे दहले, यदि आपने अब तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे, साथ ही साथ बेल आइकॉन को जरू दबा दीजे, ताकि आने वाले सभी वीडियो आपको समय से मिल सके हैं, तो चलिए बात करते हैं, वीडियो की तरफ आगे बढ जो पीछे अभी आपके लगन में राहु से पीडित थे, बहुत ज़्यादा परिशान कर रहे थे, गुरु चंडाल योग बना हुआ था मती ब्रिष्ट कर रखी थी, डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, तो इस साल की शुरुआत में देव गुरु ब्रहस्पती यहां उसे जनवरी, फर्वरी, मार्च और अप्रेल चार महीने में आप लोगों को अच्छे रिजल्ट देंगे, अभी रिजल्ट कैसे होंगे, हाला कि यहां पर देव गुरु ब्रहस्पती विराजमान है, तो क्या करेंगे, कहीं न कहीं आपको अध्यात्म की तरफ जोड़ेंगे, आपके मान सम्मान और सोच को बढ़ाएंगे, लेकिन शनी के तीसरे दृष्टी जो देव गुरु ब्रहस्पती पर पढ़ रही है, उससे इस सोच में थोड़ा सा यह काम जो है वो धीरे से चलेगा, तो आपको क्या करना है, अपने आपको अध्यात्मिक कार्यों से अगर आपको पढ़ने वाले बच्चे हैं, तो अपनी स्टडी को और ज्यादा मेहनत के साथ करना है, क्योंकि शनी जब भी दृष्टी डालते हैं, तो फलो को थोड़ा स्लो कर देते हैं, थोड़ा सा आपको रिजल्ट आने में टाइम लगता है, लेकिन वही शनी आपको क मैश लगन वाले जातकों कि अगर हम बात करें तो आपके लगन के स्वामे साल की शुरूआत में होंगे आपके भग्ये के 기자 मैं, तो यहां से अगर हम बात करें तो आपकी हल्ट इंप्रू और जे पहले महिने में, साथ ही साथ इसी टाइम पीरड के दोरान आपके पित अब बात करते हैं हम जैसे ही यहां पर आपके लगन के स्वामी मकर राशी में प्रवेश करेंगे जी हां फरवरी के महीने में शुरुआत में मकर राशी में यानि की नीच के हो जाएंगे आपके लगन के स्वामी और आकर विराजमान होंगे आपके करम के भावबे तो उस सम में आप लोगों को अपने काम पे बहुत जादा ध्यान देना है साथ ही साथ अगर मैं ये कमू के इस समय आपको किसी भी प्रकार की पेपरवर की लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए तो कोई दोराय नहीं है साथ ही जिन लोगों का बिल्डिंग मेटीरियल का काम है स्पोर्ट करते हैं सेना में हैं फौज में हैं उन लोगों को इस टाइम पीरिड के दौरण थोड़ा सा ध्यान रखने की आविशकता है अब इसके बाद में जो दूसरा पड़ा आवाएगा वो आएगा देव गुरु ब्रहसपती की राशी चेंज होने का समय बीच बीच में ग्रह र शनी राहू और केतू लेकिन इस वर्ष में शनी पूरे साल कभी वक्री स्तिती में कभी मार्गी स्तिती में रहेंगे कुंभ राशी में ही अपनी मूलत्रिकोंड की राशी में और ये इनकी अपनी राशी स्वराशी भी है और साथ ही साथ अगर हम देखें तो यहां पर कु टो छोटे चोटे ग्रहा जो राशी परिवर्तन करेंगे उनका ग्रहा गोचा आपको दे रहेंगे लेकिन साथ ही यहां पर अगर हम बात करें कि जो विशेश परिस्तिती रहेगी वो रहेगी मई से होने वाले सबसे पहली चीज जो शनी से पीडित चल रहे थे शनी की वज़े से जो बहुत जादा disturbance चल रही थी वो खतम होती होई दिखाई देगी देव गुरु ब्रहसपती आपके income के कारक है आप लोगों की इंटेलिजेंसी बढ़ाएंगे खास तोर से वो लोग जो किसी प्रकार की consultation देते हैं उन लोगों के लिए ये धन संचे का समय रहेगा धन स्थान में देव गुरु ब्रहसपती का आगमन होगा और साथ ही साथ ही यहाँ पर स्वराशी के शुक्र भी योग बनाएंगे आप लोगों के लिए तो लक्षमी आपके घर के अंदर बनती हुई आती हुई दिखाई देंगी अब बात कर लेते हैं बाई के बाद ही हम बात करते हैं आगे आने वाले समय में तो आगे आने वाले समय में आप लोगों का व्य जुलाई के महीने में थोड़ा सा आपको आपके धन का ध्यान रखना होगा अपवेसे बचना होगा अगस्त के महीने में जीवन साथी के साथ योग तो अच्छा रहेगा लेकिन थोड़ी सी ट्यूनिंग जो है वो आपको बना कर रखनी बड़ेगी अब बात करते हैं हम इस महीने में कुछ उतार चड़ावाएंगे लेकिन उतार चड़ावों से आपको धन के योग बनते हुए दिखाई देंगे तो ये पूरा साल आप लोगों के लिए मिला जुला रहने वाला है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये तीन महीनों में आप लोगों को किये इसके अलावा, दोस्तों हमारे चैनल पर आपका मासिक राशिफल और आपका साप्ताहिक राशिफल, विभिन ग्रहों से होने वाले ग्रह गोचर के बदलाव से आपकी राशी पर क्या प्रभाव पड़ेगा? इन समी की जानकारी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, लेक साल के शुरुवात के चार महीने में आपको किसी भी गरीब बच्चे को पढ़ाई की वस्तुए दान देनी है आप वो वस्तु कैसी हो सकती है किसी को आप कॉपी पैंसल दिला सकते हैं किसी की फीस भर सकते हैं किसी को और पढ़ाई का समान दे सकते हैं तो इस प्रकार का अग जैसे ही देव गुरू ब्रहस्पती आपकी कुंडली के दूसरे भाव में गोचर करेंगे यानि की शुक्र की राशी में प्रवेश करेंगे तो उस टाइम पीरिट के दौरान मई से लेकर और दिसंबर तक जी हां 30 दिसंबर 2024 तक आप लोगों को क्या करना है विशेशकर आप की वाणी में शुद्धता आएगी और दूसरी चीज इससे आप से इसके द्वारा आप से लोग बहुत जादा इंप्रेस होंगे आपकी कही हुई बातों को मानेंगे जो की आपके अपने इस्तर पर याने की व्यक्तिकत रूप से आपके लिए अच्छा रहेगा व्यवसा करती हूं कुछ विशेश लेकर तक तक के लिए जैमा भगवती